तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, पाते हैं जग में प्रशस्ति अपना कर्तव्य दिखला के। हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक, वीर खींच कर ही रहते हैं इतिहासों में लीक। जी हां, ये पंक्तियां हैं महान कवि Ramdhari Singh Dinkar की, और लिखी थी उन्होंने ये सूत पुत्र कर्ण के संदर्भ में, महावीर कर्ण के लिए, कि कैसे दुनिया जिसको एक शूद्र के पुत्र की तरह देखती थी, असल में वो अपने कर्तव्यों से, अपने कर्मों से कैसे एक महान शख्सियत थी, और इतिहास उसको आज भी उसी तरह याद करता है। जी हां, तो आज Nayak में आप सुनेंगे Ramdhari Singh Dinkar की कहानी।
Nayak, Nayak.
मैं हूं Sanjeev Srivastav, आप सुन रहे हैं Nayak सिर्फ 92.7 big FM पर। बताऊंगा मैं आपको कि आखिरकार क्यों कहलाए Ramdhari Singh Dinkar राष्ट्रकवि, क्यों और कैसे खड़ा किया गया ये विवाद भी कि कौन है बेहतर, राष्ट्रकवि दिनकर या महाकवि हरिवंश राय बच्चन। कैसे सहारा दिया महाकवि दिनकर ने भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को, क्यों और कैसे अपनी मृत्यु के पश्चात भी महाकवि दिनकर ने इमरजेंसी के खिलाफ आंदोलन में एक अहम भूमिका निभाई। साथ ही बताएंगे आपको दिनकर साहब के बालपन का संघर्ष और कैसे वो बने महाकवि। बने रहिए मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। आप सुन रहे हैं Nayak ओनली ऑन 92.7 big FM. जो छल प्रपंच सबको प्रश्रय देते हैं या चाटुकार जन से सेवा लेते हैं, यह पाप उन्हीं का हमको मार गया है, भारत अपने घर में ही हार गया है। राष्ट्रकवि दिनकर का जन्म 23 सितंबर 1908 में मुंगेर जिले के सिमरिया नामक एक छोटे से गांव में हुआ था। दिनकर जी का बचपन कोई बहुत ज्यादा सुख सुविधाओं से भरा हुआ नहीं था। नंगे पैर स्कूल जाते थे, 7 कोस उन्हें रोज पैदल चलना पड़ता था और बीच में एक स्टीमर भी लेना पड़ता था नदी पार करने के लिए। अब बात यह है कि वो स्टीमर अपनी लास्ट राइड रोजाना की दोपहर 2 बजे करता था, लिहाजा कई बार अपना स्कूल आधा ही छोड़कर दिनकर को वापस घर लौटना पड़ता था। लेकिन फिर भी अपनी कक्षा में वो अव्वल रहते थे। बहुत छोटी उम्र में ही उन्होंने हिंदी, संस्कृत, मैथिली, उर्दू, बांग्ला और इंग्लिश पर खासी पकड़ बना ली थी और साथ ही मुखर होने लगा था उनका क्रांतिकारी और एक प्रोग्रेसिव व्यक्तित्व भी।
इस प्रोग्रेसिव प्रवृत्ति की झलक इस कविता में भी दिखती है। संदर्भ है कर्ण और युधिष्ठिर का युद्ध, जिसमें युधिष्ठिर बुरी तरह पराजित हुए रण छोड़ भाग रहे थे। भागे हुए रण को छोड़ कर्ण ने झटपट दौड़कर कहा, ग्रीव, कौतुक से बोला महाराज, तुम तो निकले कोमल अतीव। हां भीरू नहीं, कोमल कहकर ही जान बचाए देता हूं, आगे की खातिर एक युक्ति भी सरल बताए देता हूं। हैं विप्र आप, सेविए धर्म तरु तले कहीं निर्जन वन में, काम क्या साधुओं का कहिए इस महाघोर घातक रण में। मत कभी क्षात्रता के धोखे रण का प्रधा झेला करिए, जाइए नहीं फिर कभी गरुड़ की झपटों से खेला करिए। बताऊंगा आपको एक बहुत ही तारीखी घटना जिसने नींव रखी दिनकर साहब के क्रांतिकारी कवि बनने की। बने रहिए मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। आप सुन रहे हैं Nayak सिर्फ 92.7 big FM पर। नमस्कार, अभिनंदन, स्वागत है आपका एक बार फिर 92.7 big FM पर। मैं हूं Sanjeev Srivastav, आप सुन रहे हैं Nayak और हम बात कर रहे हैं राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की। तो ऐसा क्या हुआ, कौन सी घटना हुई जिसने दिनकर के मन में एक राष्ट्रभक्त को जन्म दिया? देशभक्ति की भावना सबसे पहले उनके मन में कैसे घर कर गई? हालांकि 16 साल की उम्र में ही छात्र सहोदर नाम की उनकी पहली कविता छपी थी, लेकिन एक निर्मल हृदय कवि कैसे एक क्रांतिकारी में परिवर्तित हुआ, उसके पीछे भी एक किस्सा है। सरदार वल्लभ भाई पटेल बचपन से ही उनके Nayak थे और जब उन्होंने असहयोग आंदोलन गुजरात में कामयाबी से चलाया तो उनको समर्पित करते हुए Ramdhari Singh Dinkar ने 10 कविताएं लिखी, एक से एक वीर रस से भरी हुई। ये कविताएं विजय संदेश के शीर्षक से छपी और इसी के साथ पदार्पण हुआ भारतीय साहित्यिक मंच पर एक नए राष्ट्रभक्त कवि का। उसके फौरन बाद ही लेकिन एक ऐसी घटना घटी जिसने दिनकर को हिला कर रख दिया, झकझोर कर रख दिया। अंग्रेजों के खिलाफ उनके मन में जैसे ज्वाला भड़कने लगी। साइमन कमीशन उसी दौर में भारत आया था और उसका विरोध कर रहे पंजाब में लाला लाजपत राय पे जिस बर्बरता से पुलिस ने लाठियां बरसाई और उनकी शहादत हुई, उसके बाद दिनकर के अंदर छिपे क्रांतिकारी कवि ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सदियों की बुझी ठंडी राख सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। फावड़े और हल राजदंड बनने को हैं, धूसरता सोने से श्रृंगार सजाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। बताऊंगा मैं आपको कि कैसे एक मर्तबा राष्ट्रकवि दिनकर ने भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को सहारा दिया। बहुत दिलचस्प वाकया है, कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। आप सुन रहे हैं Nayak सिर्फ 92.7 big FM पर। नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर 92.7 big FM पर। आप सुन रहे हैं Nayak, राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की कहानी मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। तो आखिर कैसे एक मर्तबा राष्ट्रकवि दिनकर ने लड़खड़ाते हुए भारतीय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को सहारा दिया, बताऊंगा आपको। लेकिन उससे पहले चर्चा करें कि किस तरह से दिनकर के अंदर का क्रांतिकारी धीरे धीरे मुखर होता चला गया। लाला लाजपत राय की शहादत और उस पर दिनकर साहब का काव्य। अब Ramdhari Singh Dinkar अंग्रेजों के निशाने पर आ चुके थे, लिहाजा उन्होंने एक छद्म नाम से, एक सूडोनिम से, अमिताभ के नाम से अपनी कविताएं छपवानी शुरू कर दी। महान शहीद जतिन दास की शहादत पर भी उन्होंने एक कविता लिखी और उसी वक्त वीर बाला और मेघनाथ वध उनकी दो बहुत चर्चित कविताएं और छपी। उन्हीं दिनों जाने माने इतिहासकार डॉक्टर काशी प्रसाद जायसवाल भी दिनकर के जीवन में एक बड़ा प्रेरणा स्रोत बनकर आए। इतिहास का ज्ञान, उसका बोध और उसका कविताओं में सही इस्तेमाल, ये सब दिनकर के जीवन में डॉक्टर जायसवाल की ही then थी। इसीलिए शायद दिनकर ने जायसवाल साहब को अपने गुरु का दर्जा दिया और उनकी मृत्यु पर फूट फूट कर रोए और लिखा कि आज मुझे प्यार करने वाला न रहा, मुझे प्रेरणा देने वाला सूर्य, चंद्रमा, वरुण, कुबेर, इंद्र, बृहस्पति, शची और ब्राह्मणी नहीं रहा। वो मेरे पहले पहले प्रेरणा स्रोत थे और आज मैं अंधकार में चला गया हूं। खैर, लेकिन हमारी बात तो ये हुई थी कि आखिर कैसे सहारा दिया कवि दिनकर ने प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को। लाल किले की प्राचीर पर एक बड़े कवि सम्मेलन का आयोजन हुआ था। कवि सम्मेलन की समाप्ति पर साथ साथ सीढ़ियों से उतर रहे थे प्रधानमंत्री नेहरू और राष्ट्रकवि दिनकर। यकायक नेहरू जी के पांव लड़खड़ाए और वो जैसे गिरने को हुए, लेकिन उसी समय आगे बढ़कर दिनकर साहब ने उन्हें सहारा दिया। नेहरू जी हंसकर बोले, अरे दिनकर, आज तो तुमने मुझे गिरने से बचा लिया। दिनकर साहब का जवाब मालूम है क्या था? उन्होंने कहा, भारतीय राजनीति जब जब लड़खड़ाएगी, देश का साहित्य उसे ऐसे ही सहारा देगा।
तो बताऊंगा आपको कि कैसे दिनकर साहब को मिली राष्ट्रकवि की उपाधि, और साथ ही सुनाऊंगा कुछ दिलचस्प किस्से दिनकर साहब और महाकवि हरिवंश राय बच्चन के संबंधों के बारे में। तो बने रहिए मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। आप सुन रहे हैं Nayak, ओनली ऑन 92.7 big FM। नमस्कार, अभिनंदन, आदाब, स्वागत है आपका 92.7 big FM पर। मैं हूं Sanjeev Srivastav, सुन रहे हैं आप Nayak. बात हो रही है राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की। तो किस तरह से उपाधि मिली उन्हें राष्ट्रकवि होने की? अब ये कोई सरकारी सम्मान तो था नहीं, कोई दिल्ली में कैबिनेट कमेटी ने बैठ के तो ये निर्धारित किया नहीं कि अब ये राष्ट्रकवि कहलाएंगे। ये जनता द्वारा दिनकर जी को दी गई एक उपाधि थी जो किसी भी सरकारी सम्मान से कहीं ज्यादा बड़ी होती है। बात यह थी कि उनके समकालीन कई महान कवि थे, महादेवी वर्मा, निराला, हरिवंश राय बच्चन, सब एक से एक असाधारण प्रतिभा के धनी। लेकिन किसी की कविता में ज्यादा वात्सल्य दिखता था तो किसी के करुणा, तो किसी के प्रेम का भाव। Ramdhari Singh Dinkar की कलम से लेकिन टपकता था एक अद्भुत वीर रस। Ramdhari Singh Dinkar की कलम से जब वीर रस की अभिव्यक्ति होती थी तो पूरे देश का जैसे खून खौलने लगता था। एक अद्भुत रोमांच और एहसास देशवासियों के मन में पैदा होता था और इसलिए ही राष्ट्रवासियों ने उन्हें उपाधि दी राष्ट्रकवि की। लेकिन उसी समय जब भारतीय साहित्य, कविता और गद्य की दुनिया में एक से एक हस्ताक्षर नाम कमा रहे थे, मीडिया ने एक और बहस भी छेड़ना चाहिए, एक और विवाद भी खड़ा करने की कोशिश की कि कौन है समकालीन सर्वश्रेष्ठ कवि, डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन या Ramdhari Singh Dinkar. मीडिया ने खैर उस बहस को किस तरह से गरमाया और किस तरह से सेटल किया, ये तो एक अलग किस्सा है। लेकिन स्वयं डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन ने अपनी जीवनी क्या भूलूं क्या याद करूं में लिखा है कि वो खुद बहुत बड़े प्रशंसक थे Ramdhari Singh Dinkar के, और जब पहली बार कलकत्ता में एक कवि सम्मेलन में उनकी उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने दिनकर साहब को बताया कि वो कैसे उनकी कविताओं को बहुत श्रद्धा से पढ़ते हैं। जवाब में जब दिनकर साहब ने कहा कि वो भी उनकी कविताओं को उतने ही शौक से और उतने ही आदर भाव से पढ़ते हैं, तो हरिवंश राय बच्चन का मन फूला न समाया और उसी दिन से उन्होंने हमेशा दिनकर को अपने बड़े भाई का स्थान दिया। दिनकर और बच्चन दोनों ही इतनी बड़ी शख्सियतें थीं, इतने महान साहित्यकार थे कि उनके बीच में कौन बड़ा शायद कम से कम उन दोनों के लिए कभी मैटर नहीं किया। दोनों ने एक दूसरे को हमेशा ताउम्र पूरा सम्मान और आदर दिया। दोनों के बीच पारिवारिक संबंध भी बहुत मधुर थे।
सुनिए स्वयं दिनकर जी के पौत्र अरविंद सिंह की जबानी ये किस्सा।
ऐसा हुआ कि बच्चन जी की प्रथम पत्नी थी श्यामा जी, और श्यामा जी को टीबी हो गई थी। तो श्यामा जी को देखने के लिए वो गए थे हॉस्पिटल में। तो जब वो श्यामा जी को देखने गए थे तो उन्होंने अपने साथ एक फूल ले गए थे। वो पुष्प उन्होंने श्यामा जी को दिया। तो बच्चन जी ने कहा कि जब जब इन्हें कड़वी दवा की घूंट पीनी पड़ती है, इन्हें तुम्हारी पंक्ति याद आती है, हे नीलकंठ संतोष करो, था लिखा गरल का पान तुम्हें, तुम्हारी किस्मत में विष पीना ही लिखा हुआ था।
कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि Ramdhari Singh Dinkar के पोते अरविंद सिंह हमारे साथ बने रहेंगे और बताएंगे हमें दिनकर साहब के जीवन से जुड़े कई और दिलचस्प किस्से। आप सुन रहे हैं मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ Nayak, ओनली ऑन 92.7 big FM। नमस्कार, अभिनंदन, आदाब, स्वागत है आपका 92.7 big FM पर। मैं हूं Sanjeev Srivastav, सुन रहे हैं आप Nayak. बात हो रही है राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की। राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की बहुत ही सूक्ष्म और पैनी नजर भारतीय समाज और राजतंत्र पे थी और इसीलिए उनके लेखन का असर भी बहुत जबरदस्त था। तो सुनते हैं कि किस तरह से अपनी मौत के एक साल बाद भी जब इमरजेंसी के खिलाफ देश में आंदोलन खड़ा हुआ तो उसमें राष्ट्रकवि दिनकर की बड़ी भूमिका थी। सुनते हैं ये दास्तां उनके पोते अरविंद सिंह से ही।
जयप्रकाश जी का आंदोलन जो था संपूर्ण क्रांति, उसके बेस में कहीं ना कहीं आधार में दिनकर जी का पूरा काव्य व्यक्तित्व रहा, या उनकी कविताएं उस समय नारे की तरह चल रही थी और प्राय लोग दिनकर जी की कविताएं पढ़ते थे। खासकर जनतंत्र का जन्म, ये जो पूरी कविता है इसे बहुत लोग बहुत पढ़ते थे, दोहराते थे और जगह जगह नारों के तौर पे ये पंक्तियां चल रही थी। सदियों की ठंडी बुझी रात सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, दो राह समय के रथ का घर घर नाच सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। उनका संबंध जयप्रकाश जी से बहुत पहले से था और दिनकर जी की एक बहुत ही प्रसिद्ध कविता है जयप्रकाश जी पे, जो सन 1942 में उन्होंने पटना के गांधी मैदान में जयप्रकाश जी की उपस्थिति में लिखी पढ़ी थी। ये नखत अमा के बुझते हैं, सारा आकाश तुम्हारा है, जयप्रकाश है नाम समय की पर्वत का अंगड़ाई का।
राष्ट्रकवि दिनकर से लोकनायक जयप्रकाश नारायण के संबंध इतने अंतरंग और घनिष्ठ थे कि जब 1977-78 में एक कार्यक्रम का आयोजन हुआ Dinkar जी की स्मृति में, तो जयप्रकाश जी को भी उसमें बुलाया गया। वो तो प्रमुख वक्ता थे उनके। और जब जयप्रकाश जी से बोलने के लिए कहा गया तो 3 बार कोशिश करने के बावजूद उनके मुंह से स्वर न फूट पाए। हर बार वो बोलने को आते और फपक फपक के रोने लगते। क्यों? क्योंकि एक बार तिरुपति में जयप्रकाश नारायण जी की उपस्थिति में दिनकर जी ने ईश्वर से यह कामना की थी कि हे भगवान, मेरी उम्र जयप्रकाश जी को लग जाए। हम बात कर रहे हैं Ramdhari Singh Dinkar की और सुनाऊंगा मैं आपको उनकी एक कालजयी अमर कविता। कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिएगा मेरे यानी Sanjeev Srivastav के साथ। आप सुन रहे हैं Nayak सिर्फ 92.7 big FM पर। नमस्कार, अभिनंदन, आदाब। मैं हूं Sanjeev Srivastav. आप सुन रहे हैं Nayak, कहानी Ramdhari Singh Dinkar की, सिर्फ 92.7 big FM पर। तो जैसे हमने कहा था, आपको एक बहुत ही ओजस्वी वीर रस से ओतप्रोत कविता के साथ छोड़ के जाना चाहते हैं जो Ramdhari Singh Dinkar साहब ने लिखी थी। संदर्भ था कि कैसे भगवान कृष्ण दुर्योधन के पास गए थे पांडवों की तरफ से शांति का प्रस्ताव लेकर। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया। डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे। दृग हो तो दृश्य कांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख। चर अचर जीव जग शर अक्षर नश्वर मनुष्य सुर जाति अमर। शतकोटि सूर्य शतकोटि चंद्र, शतकोटि सरित सर सिंधु मंद्र। शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शतकोटि विष्णु जलपति गणेश। शतकोटि रुद्र शतकोटि काल, शतकोटि दंडधर लोकपाल। जंजीर बढ़ाकर साधिने, हाँ हाँ दुर्योधन बांधिने। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूं, अंतिम संकल्प सुनाता हूं। याचना नहीं अब रण होगा, जीवन जय या मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भूपर ब्रह्मी प्रखर। फन शेषनाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा। दुर्योधन रण ऐसा होगा, फिर कभी नहीं जैसा होगा।
तो ये थी राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar की ओजस्वी और तेजस्वी कलम की कहानी। अनुमति दीजिए मुझे Sanjeev Srivastav को, अगले हफ्ते सोमवार शाम इसी समय रात 8 बजे फिर उपस्थित होता हूं आपके समक्ष एक नए Nayak की कहानी के साथ, सिर्फ 92.7 big FM पर। तो फिलहाल दीजिए अनुमति। नमस्कार, शुभ रात्रि, have a great weekend everyone.